कहना है।
ओवैसी ने वही कहा है जो पूरा का पूरा इस्लाम भारत में सोचता है कि इस भारत को, इस हिंदुस्तान को गजवा ए हिंद में परिवर्तित करता है, और वो उसी रास्ते चल रहे हैं। आज मैं बार बार कहता हूं कि भारत के हिंदू समाज को, भारत के राजनेताओं को अपने व्यक्तिगत स्वार्थ छोड़कर खड़ा होना पड़ेगा और इस्लाम का जो यह मंसूबा है यह हम लोगों के रहते कभी पूरा नहीं होने वाला है। ओवैसी चाहे कितना ही भौंकता रहे, हमें उसकी परवाह नहीं। प्रियंका की इच्छा है जो पहनना चाहे, उसमें हम क्या कह सकते हैं। लेकिन वही प्रियंका जब अपने बच्चों को स्कूल में भेजती है तो ड्रेस पहनाकर क्यों भेजती है? कांग्रेस सेवा दल की ड्रेस में क्यों नहीं भेजती है? बात सार्वजनिक रूप से नहीं हो रही है, बात शिक्षा संस्थानों की हो रही है और शिक्षा संस्थानों में जो ड्रेस कोड होगा वही रहना चाहिए और वही उचित है और वैसा ही निर्णय और मत, कर्नाटक की हाई कोर्ट ने भी दिया है, उसका सम्मान सभी को करना चाहिए। क्या हुआ, फ्रेम बनानी है अभी आपका?
एक मिनट का वीडियो बनाना होता है हम लोगों को।
ब्राह्मण समाज के साथ मेरी वार्ता चलेगी और उसमें यही है कि ब्राह्मण समाज भारतीय जनता पार्टी के हित में वोट करे, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो स्थिति है, आज से पाँच वर्ष पहले भारत के अन्य प्रांतों में जब जाते थे और उत्तर प्रदेश के हम नागरिक हैं ऐसा कहते थे, तो लोगों की दृष्टि में लगता था कि ये बड़ा बवाली आदमी होगा, दंगाई आदमी होगा, अच्छा नहीं होगा। किंतु पाँच वर्ष के योगी के कार्यकाल में उत्तर प्रदेश की का सम्मान बढ़ा है और दूसरे प्रदेशों में भी कहीं ना कहीं आज उत्तर प्रदेश मॉडल की चर्चा होती है, जो कभी गुजरात मॉडल की चर्चा होती थी, आज कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था में उत्तर प्रदेश के मॉडल की चर्चा होती है। तो राजनीतिक रूप से मैंने ब्राह्मणों से अपील की है और अब मैं जो मध्य और ये पूर्वी उत्तर प्रदेश है उसमें भी ब्राह्मणों के बीच में जाने वाला हूँ और यही अपील कि इस बार ब्राह्मण समाज एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी को वोट दे, जिससे जो विकास और धर्म संस्कृति के उत्थान की गति है वो निर्बाध आगे चलती रहे। चुनाव चल रहे हैं पांच राज्यों में, जिसमें से मुख्य उत्तर प्रदेश भी है। मेरा पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्राय अनेक जिलों में प्रवास हुआ है और हमने एक विषय उठाया है कि आज जिस प्रकार से जातिगत राजनीति हो गई है और छोटी-छोटी जातियों की आवाज़ बड़ी बुलंदी के साथ उठ रही है। वैसे तो हम बहुत लंबे समय से मांग उठाते रहे हैं कि जाति छोड़ो देश जोड़ो, किंतु इस सब के बीच भी हम ये देख रहे हैं कि जो ब्राह्मण समाज है वो राजनीतिक रूप से सर्वाधिक उपेक्षित समाज है। ब्राह्मण समाज को जो सम्मान भारत की राजनीति में आदर मिलना चाहिए, आज ब्राह्मण उससे वंचित है, क्योंकि ब्राह्मण ने कभी भी जातिगत दृष्टि से नहीं सोचा, राष्ट्रीय दृष्टि से सदैव ब्राह्मण ने आवाज़ दी है। आज कोई भी दल ब्राह्मण के हित की, ब्राह्मण के सम्मान की बात नहीं कर रहा है, किंतु ब्राह्मण के वोट सभी को चाहिए। आज पूरे देश के अंदर लगभग 18% यह ब्राह्मण समाज है और आदि अनादि काल से भारत की संस्कृति, भारत की परंपराएं, भारत का धर्म, इन सबको सुरक्षित और संरक्षित करता आया है। तो कहीं ना कहीं आज वह अपनी उपेक्षा से उद्विग्न भी है। मेरा पश्चिम के ज़िलों में जो प्रवास हुआ है और उसमें गहरा मंथन यही हुआ कि इस चुनाव में किधर जाया जाए। तो बहुत विचार करने के बाद और ब्राह्मण समाज में यही विषय उठा है कि चूँकि ब्राह्मण सदैव राष्ट्रीयता के साथ जुड़ा रहा है, धर्म और संस्कृति के साथ जुड़ा रहा है, तो आज केवल भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो कहीं ना कहीं धर्म की बात करती है, राष्ट्रीयता की बात करती है, संस्कृति और परंपराओं की बात करती है। तो ब्राह्मण समाज ने जिस प्रकार से पश्चिम में अपना समर्थन पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को दिया है, मैं उसी अपील को लेकर अब पूरब और मध्य उत्तर प्रदेश में प्रवास करने वाला हूँ। ब्राह्मण समाज के साथ मेरी वार्ता चलेगी।